हेलो एवरीवन, तो आज के वीडियो में डिफरेंस बताने वाला हूँ retino a 0.025% या 0.05% आपको लेनी चाहिए, दोनों में डिफरेंस वगैरह क्या रहता है काफ़ी लोग मुझसे पूछते रहते हैं। तो आज की वीडियो में कंप्लीटली बताऊंगा इनके बीच में डिफरेंस क्या रहता है, आपको कौन सी लेनी चाहिए, आपके लिए कौन सी सही रहेगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। ओके, तो सबसे पहले अगर अपन इसके प्राइस और क्वांटिटी की बात करें तो जैसे कि retino A 0.025% अगर आप लेते हो तो उसका प्राइस आपको जैसे वन नाइन्टी रुपीज़ के आसपास देखने को मिल जाता है, हो सकता है आपको 200 के आसपास देखने को मिले, ठीक है। अब वहीं पे आप 0.05% में लेते हो तो इसका प्राइस आपको ज़्यादा पे करना पड़ सकता है, 200 से लेके 210-20 के आसपास रहेगा, ठीक है। प्राइस सिमिलर से इनके बहुत ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं आपको देखने को मिलेगा प्राइस में। बट काफ़ी लोग क्या है कि मतलब सोचते हैं कि दस बीस रुपये ज़्यादा लग रहे हैं, तीस रुपये ज़्यादा लग रहे हैं, तो हम 0.05% ले लेते हैं, वो हमारे लिए सही रहेगी। तो कौन सी आपको लेनी चाहिए, अब डिफरेंस क्या आ जाते हैं, इनके वर्क क्या रह जाते हैं। तो देखो ये क्रीम एक रेटिनॉइड क्रीम है, ठीक है। अगर आपके acne, pimples वगैरह, रिंकल्स वगैरह, एजिंग हो रही है, scars हो रहे हैं और जैसे कि आपके stretch marks वगैरह हो रहे हैं, उनमें ये यूज़ में ली जाती है। आपके पोस्ट को अनक्लॉग करने का काम भी करती है ये, ठीक है। आपकी स्किन को एक्सफोलिएट भी करेगी, आपकी स्किन को मोटा बनाने का काम भी करती है और आपकी स्किन को गोरा बनाने का काम भी करती है। गोरा इसलिए बन जाती है आपकी स्किन अगर आप इसको यूज़ करते हो, एक्सफोलिएट का काम करती है, इसके कारण आपकी स्किन ब्राइटन भी दिखने लग जाती है काफ़ी टाइम तक, मतलब यूज़ करने के बाद, ठीक है। एक दो महीने में भी कुछ लोगों को रिजल्ट्स अच्छे देखने को मिल जाते हैं। तो ये क्रीम मेनली जैसे कि इन सब प्रॉब्लम्स के लिए बनाई गई है, acne वगैरह में भी काफ़ी लोग यूज़ करते हैं। अब इन दोनों में से आपको लेनी कौन सी चाहिए, जैसे कि मान लो आप 0.025% ले रहे हो तो ये आपको कब लेनी चाहिए, ये आपको स्टार्टिंग में लेनी चाहिए। अब परसेंटेज से आपको पता लग रहा है, अगर आप रेड वाली लेते हो 0.05% तो उसका परसेंटेज ज़्यादा है। अब कोई जैसे कि अभी अभी यूज़ करना स्टार्ट कर रहा है, न्यू यूज़र है, यूज़ करने के लिए स्टार्ट कर रहा है, तो आपको सबसे पहले 0.025% से स्टार्ट करनी चाहिए। सब कुछ सेम है, सेम वर्क करेगी, बट ये थोड़ा ज़्यादा वर्क कर जाएगी 0.05% में, ठीक है। और हो सकता है ड्राइनेस साइड इफेक्ट्स भी इसके ज़्यादा देखने को मिल जाएँ, जैसे कि tretinoin के काफ़ी सारे साइड इफेक्ट रहते हैं, तो इसलिए आपको जैसे कि हायर परसेंटेज यूज़ करोगे तो ज़्यादा साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि tretinoin को एक आपको प्रॉपर गाइडेंस में यूज़ करना चाहिए, ठीक है। खुद को या तो नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। इसीलिए आपको क्या है कि अगर tretinoin वगैरह यूज़ करनी है तो सबसे पहले कम परसेंटेज से करो, तो इसलिए 0.025% आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा। अब जो लोग रहते हैं कि जिनको काफ़ी टाइम हो गया यूज़ करते हुए 0.025% सूट कर गई है या उससे रिजल्ट्स आना थोड़े कम हो गया, वो जा सकते हैं 0.05% में। इससे क्या आपके रिजल्ट्स और अच्छे आना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। ये फिर आप यूज़ कर सकते हो हायर परसेंटेज में। बट क्या होता है, जैसे कि काफ़ी लोग इसको यूज़ करते हैं, ड्राइनेस वगैरह, इचिंग वगैरह देखने को मिल जाती है काफ़ी लोगों को स्किन पे, इसके कारण क्या है कि काफ़ी दिक्कतें देखने को मिल जाती है, खुजली सी चलने लग जाती है।
नोज़ का ये एरिया फटने लग जाता है। तो इसलिए आपको बोला गया कि zero point zero two five percent start करनी है। अगर कोई नया बंदा स्टार्ट कर रहा है या बंदी भी कोई स्टार्ट कर रही है तो zero point zero two five percent से स्टार्ट करना। अगर आपने लोअर परसेंटेज स्टार्ट किया तब भी आपको दिक्कत देखने को थोड़ी बहुत मिल सकती है। अगर आप zero point zero two five percent भी स्टार्ट कर देते हो उससे भी आपको ड्राइनेस इचिंग देखने को मिल सकती है। अगर मान लो आपको उसी से ड्राइनेस इचिंग हो रही है तो आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव यूज़ करते तो आपका क्या हाल होता अगर आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट में यूज़ करते। एक मैंने वीडियो भी कर रखी है रेटिनो के मतलब साइड इफेक्ट्स के ऊपर, ठीक है, तो वो वीडियो आप जरूर देख लेना, उससे आपको अच्छे से पता लग जाएगा tretinoin के क्या साइड इफेक्ट्स रहते हैं। तो मेरे चैनल पे आप सर्च कर लेना या थोड़ा देखोगे ना तो आपको देखने को मिल जाएगी tretinoin के साइड इफेक्ट्स के नेम से, इसी नेम से होगी, ठीक है। तो मेरे चैनल पर दो ही वीडियो, दो तीन वीडियो है retino a के ऊपर, ठीक है, तो आप देखोगे वहाँ पे मिल जाएगी। तो एक पर्सन ने यूज़ की थी, बहुत ज़्यादा उनकी स्किन ख़राब हो गई थी, ड्राइनेस वगैरह हो गई थी, उनको मतलब नॉलेज नहीं थी। बाद में मैंने उनकी स्किन सही भी करवा दी थी, शायद वो भी वीडियो में दिखाया हुआ है, काफ़ी टाइम हो गया मुझे वो वीडियो किए हुए, तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लेना। अब इसको क्या है कि आपको बिल्कुल कम ही यूज़ करना होता है, चाहे आप कम परसेंटेज ले रहे हो उसको भी आपको कम यूज़ करना है, अगर आप ज़्यादा परसेंटेज ले रहे हो उसको भी आपको कम ही यूज़ करना है। कनक के दाने जितना आप पूरे फेस पे लगा सकते हो, अगर थोड़े बहुत acne हो रहे हैं तो बिल्कुल ना के बराबर लेके आप बिल्कुल यहाँ पे acne वगैरह पे लगा सकते हो, acne black heads white heads हो गए, scars हो गए, उन पे लगा सकते हो, ठीक है। अब स्किन वगैरह पतली हो गई है वहाँ भी यूज़ करने के लिए ये यूज़ में ली जाती है, कोलेजन प्रोडक्शन भी इंक्रीज हो जाता है आपका, तो उसके लिए भी काफ़ी सही रहती है। तो ये इनका कंपैरिजन था, ज़्यादा कोई बड़ा कंपैरिजन नहीं है। मेन तो आपको क्या परसेंटेज ज़्यादा और कम देखने को मिल रहा है, ठीक है, वर्क दोनों के सेम ही रहते हैं। बस ये है कि अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो कम परसेंटेज से करो, ज़्यादा परसेंटेज पे जाओगे तो साइड इफेक्ट्स भी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। हाँ, वर्क भी अच्छा होता है बट साइड इफेक्ट्स भी ज़्यादा हो जाएंगे। और ऐसा नहीं है कि ये मतलब अगर आप कम परसेंटेज वाली यूज़ करोगे तो उससे आपको जैसे कि साइड इफेक्ट्स देखने को भी नहीं मिलेंगे और वर्क भी देखने को नहीं मिलेगा, तो ऐसा नहीं है, साइड इफेक्ट्स उससे भी देखने को मिल सकते हैं और वर्क उसका भी होगा, ठीक है, आपकी स्किन पे। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।